हम बात कर रहे हैं एक हेल्दी रूटीन के बारे में ऐसे रूटीन के बारे में जिसको फॉलो करने से आपके पास बीमारियां नहीं फटकेंगी तो चलिए बताता हूं मैं आगे क्या करना है किस तरह का रूटीन रखना है साथ में जब आप सुबह उठते हैं जैसा मैंने बताया है कि बिना ब्रश किये हुए आपको पानी पीना है अब उसके बाद जब आप ब्रश करते हैं तो ब्रश करने के बाद मूँ में आपको पानी भर लेना है पूरा आपका मुह पानी से भर जाए, मुह फूल जाए, इतना पानी भरना है, और फिर आखों में छीटे मारने हैं, फ्रेश पानी से आखों में छीटे मारने हैं, कम से कम 15-15 छीटे दोनों आखों में मारें, ये प्रयोग अगर आप दिन में तीन बार करते हैं, मुह में पा हैं तो गरम होने लगता जैसे ही पानी गरम होने लगता है तो इसको थूग ते जब कर दोभारा से पानी है आपक्कम में भणले और आखों में चेटे नहीं Panigi अब शिष्टे वारने के बाद जब आप फ्रेश होने जाते हैं, जब आप टॉालेट जाते हैं, तबalin का अपने दातों को भीच के हराना है, जब आप फ्रेश होते हैं, तो जणर लगा यह ici और जड़ा कर समिए दातों को इसearह तरह से साफ होता है Baie दातों की exercise हो जाती है, तो ये आपको करना है, इसके बाद जब आपका time होता है, 11-12 वजे के लगभग में आप लंच करते हैं, लंच हमेशा balance होना चाहिए, उसमें protein जरूर होना चाहिए, क्योंकि पानी के बाद शरीर को दूसरी सबसे ज्यादा जरूरी चीज जो है, वो है protein सबसे पहली जो जरूरी चीज है, वो है oxygen, वो आपको मिल गई प्राणायाम से, अनलोम विलोम से, उसके बाद दूसरी जरूरी चीज है पानी, पानी के बिगार सर्वाइव करना बहुत मुश्किल होता है, वो आपने सुबह ही सबसे पहले ही उसमें पानी पिया है, अब त हरी पत्यदार सबजी अगर आप नहीं ले पा रहे हैं, तो कोई भी हरी सबजी ले ले ले, आप लौकी है, भिंडी है, तमाम तरह की हरी सबजी हैं, उनका प्रियोक ज्यादा करें और वो ज्यादा क्वांटिटी में आपको लेना है, चपाती ले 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 आप उसके साथ मे पानी नहीं बीना है आपको, अगर आपके लिए संभव हो, तो कम से कम एक घंटे तक आपको पानी नहीं बीना है, लंच करने के बाद आपको कम से कम 500 कदम चलना चाहिए, दोड़ना नहीं है आपको, दोड़ना बिलकुल नहीं है, चलना है, धीरे धीरे चलना है, आप टिप्स हैं, यह मैं उन्हें वताऊंगँ आपको अगले अपिसोड में. खिलाल के लिए हमारी कामना यही है कि आप सबस्तफ रहे हैं, व्यास्त रहें, मस्त रहें, हमसे मिलते रहे हैं. झाल झाल